गुरु प्यारी सां संग जी वाहिकरुजी का खाल सां शिरी वाहिकरुजी की फते। संग जी आजसी तुहानू साखी सुनावां के चल शिरी गुरु नानक देव जी निकी उमर देसं ता बहुती कट सोंदे ते कट खांदे सी। गुरु जी हर वेले अकाल पुर्खते नाल चुड़े रहनदे सी। किसे कमकाज विच कोई दिल्चस्पी नई सी रखते। बहुत कट सोंदे ते बहुत कट खांदे सन। ते इंडूगियां सोचांदे विच कलतान रहनदे सन। करवाणयानू चिंता होई के शायद उन्हानू कोई रोग लाग गया। इस करके उन्हाने एक दिन पिंड़ दे वैद नू बलालया। वैद दिनाल कल कर दियां गुरु जी ने आखिया। कि ठीक इलाज करन लेई पहला रोग पच्छानन दी लोड हुन दी है। मेरे स्रीर नू कोई रोग नहीं है। जे कोई रोग है ता आप जी नू उस दी समझ नी। वैद नियगों आखिया। मैं बड़े बड़े रोगी ठीक कर देते ने। ऐसा केडा रोग हो सकता है जिस दी मेनू समझ नी। गुरु जी ने आखिया। परमात्मा ने ता इनसान पैदा कीता है कि ओ लोकां दे दुख सुख दा पाईवाल बने। अते किसे मनोख जानवर उते कोई अत्याचार ना करे पर इथे ता मनोख अपनी जवानी, समाज विच अपनी ताकत अते रुत्वे दे नशे विच किसे दा दुख वड़ाँ दी बचाए लोकां ते जुलम टौँदे जबरंत अरंब जल्दा है, औरतां दी बेपती करते पर इना को कर्मा दे विरुद कोई अवाज नहीं उठा रहा मैता जही रोगी इंसानियत नूँ वेग के उदासा कि थोड़े पास इस दा कोई इलाज है गुरुजी निया गल्ला सुन के वैद दी निशा हो गई उसने गुरुजी दे परवार नूँ आख्या के नानक जीनू कोई स्रीरिक दोख नहीं है जेडे रोग तो इस दुखी ने उस दा इलाज मैं नी जान दा पर गुरुजी आखन लगे के लोकाई दी आत्मा दुखी अते निर्बल है जिसनू बल्वान ते सेतमन्द बनाउन वास्ते नाम सब तो वड़ादारू है नाम सिवरन नाल मा निर्मल अते बल्वान हुन दै अते निर्पे होके अनांद विच रेन लग जान दै ते उस विच पाप ते जोलम दा टाकरा करन लई अथा शक्ती उतपन हो जान दिये वैद गुरुजी दा इलाज करन आया सी उल्टा जोर जोलम दा इलाज करन दा नुसका लेके चला गया बुला चुका माफ करनिया जी वाहिकुरुजी का खाल सा शिरी वाहिकुरुजी की वते